नमस्कार दोस्तों, The Education Faculty पर आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, पिछली क्लास में हम लोगों ने सिंधु नदी तंत्र को देखा था। आज हम लोग बात करेंगे गंगा नदी तंत्र पे, ठीक ना। इसके पहले हम लोग इसको विस्तार से पढ़ने से पहले थोड़ा इस, इसके हम लोग सामान्य परिचय की बात करेंगे। सामान्य परिचय की बात करेंगे तो इसकी लंबाई देख लेते हैं कितनी है, ये कितने राज्यों से होकर बहती है, इसको जो है कि गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी कब घोषित किया गया, इसकी कुछ मुख्य बातें इसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है ना। तो भारत की ये सबसे लंबी नदी है। पहली बात कि भारत की सबसे लंबी नदी है, भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई दो हज़ार पाँच सौ दो, दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर है। यह भारत के जो है कि कुछ राज्यों से होकर बहती है, जैसे उत्तराखंड, उत्तराखंड, इसके बाद ये चली जाती है उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के बाद ये चली जाती है बिहार में, बिहार के बाद झारखंड में, झारखंड में, इसके बाद चले जाती है ये पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में जाके ये दो धाराओं में बढ़ जाती है। एक धारा चली जाती है आपकी बंगाल में और एक धारा चली जाती है आपका पश्चिम बंगाल में, ठीक। तो यदि बात करें कि सर्वाधिक किस राज्य में बहती है, तो ये सर्वाधिक ये जो है कि इसका विस्तार सर्वाधिक ये सर्वाधिक उत्तर प्रदेश में तथा सबसे कम सबसे कम झारखंड में बहती है, झारखंड में बहती है, ठीक ना। ये मुख्य बातें हैं इसकी। ये जो है कि स्वच्छ स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी है। ये जो है कि स्वतः, यह स्वतः स्वच्छ स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी है, वाली नदी है। स्वतः क्यों स्वच्छ हो जाती है? क्योंकि इसमें एक, एक आपका विषाणु पाया जाता है जिसका नाम है बैक्टीरिफेज। बैक्टीरिफेज जीवाणु जो होता है, बैक्टीरिफेज विषाणु जो होता है छोटे छोटे जीवाणुओं को खा जाता है। तो ये स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी है। तो कारण क्या है? क्योंकि, क्योंकि इस नदी में बैक्टीरिफेज, कौन सा विषाणु दोस्तों? बैक्टीरिफेज, बैक्टीरिफेज, बैक्टीरिफेज नामक विषाणु पाया जाता है, विषाणु पाया जाता है, ठीक ना। ये जो है कि स्वतः स्वच्छ होने, होने वाली नदी क्यों होता है ऐसा दोस्तों? कि में इसमें जो है कि बैक्टीरिफेज नामक विषाणु पाया जाता है, ये छोटे छोटे जीवों को खा जाता है, इसलिए यह स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी है। यदि बात करें कि इसे जो है कि दो हज़ार, दो हज़ार आठ में राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा 2008 में भारत की, भारत की राष्ट्रीय नदी, भारत की राष्ट्रीय नदी घोषित की गई है, घोषित की गई है, ठीक ना। तो ये आपका सामान्य परिचय है, इसमें कुछ और परिचय है उसको अगले पेज पे देख लेते हैं हम लोग, ठीक ना। तो इसको मुख्य बातें यही है दोस्तों कि ये भारत की सबसे लंबी नदी है। इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है 2525 किलोमीटर। यह उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल में बहती है। सर्वाधिक जो है कि उत्तर प्रदेश में तथा सबसे कम ये झारखंड में बहती है। यह स्वतः स्वच्छ होने वाली नदी है। ऐसा क्यों है दोस्तों कि इसमें बैक्टीरिफेज नामक विषाणु पाया जाता है, ठीक ना। भारत सरकार द्वारा इसे 2018 में भारत की राष्ट्रीय नदी घोषित की गई है, ठीक ना। इसमें इसकी खास विशेषता होती है दोस्तों, इस नदी में एक डॉल्फिन नामक मछली पाई जाती है। ये डॉल्फिन मछली जो है कि स्वच्छ जल में रहती है, तो जिस क्षेत्र में ये पाई जाती है यह माना जाता है कि उस क्षेत्र का जल जो है कि स्वच्छ है। इसे जो है कि 2009 में राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है भारत सरकार द्वारा। तो इसको भी हम लोग नोट कर लेते हैं दोस्तों, ठीक।
ठीक ना। इसके अलावा आप देखेंगे तो, तो गंगा में जो है, गंगा में सर्वाधिक, सर्वाधिक डॉल्फिन मछली पाई जाती है, फिन मछली पाई जाती है, सर्वाधिक डॉल्फिन मछली पाई जाती है, ठीक ना। 2009 में भारत सरकार द्वारा, भारत सरकार द्वारा इसे राष्ट्रीय, इसे राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है, घोषित किया गया है, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देखिए इसके संरक्षण के लिए बिहार में एक जगह है आपका भागलपुर, भागलपुर में एक अभ्यारण्य बनाया गया है जिसका नाम है विक्रमशिला अभ्यारण्य, ठीक। तो डॉल्फिन के संरक्षण के लिए, डॉल्फिन के संरक्षण के लिए, संरक्षण के लिए बिहार के भागलपुर जिला में, बिहार के भागलपुर में विक्रमशिला, विक्रमशिला अभ्यारण्य बनाया गया है, अभ्यारण्य बनाया गया है, ठीक ना, अभ्यारण्य बनाया गया है, ठीक। इसके अलावा इसकी कुछ मुख्य बातें और हैं, जैसे इसको जो है कि बांग्लादेश में गंगा नदी को, गंगा नदी को बांग्लादेश में, बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है, पद्मा कहा जाता है। ठीक, इसका उद्गम कहाँ से दोस्तों? इसका जो उद्गम है आपका गंगोत्री हिमनद से, उत्तराखंड के गंगोत्री गंगोत्री हिमनद से। ठीक, ये मुहाना कहाँ बनाती है? तो मुहाना अपना ये बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में। ठीक ना। तो ये रहे आपके गंगा नदी के कुछ सामान्य परिचय, ठीक ना। अगर देखा जाए वर्तमान में तो गंगा नदी बहुत ज़्यादा दूषित हो चुकी है। क्यों हो चुकी है दोस्तों कि इसका जो है कि 2018 में एक बार परीक्षण किया गया था, तो उसमें एक गंगा नदी के जल में एक जीवाणु पाया जाता है जिसका नाम है फैकल क्वालिफार्म। फैकल क्वालिफार्म की विशेषता ये होती है कि यदि किसी भी जल में, जैसे मान लेते हैं गंगा जी का ये सौ एम एल जल है, तो उसमें इसकी संख्या कम कम से कम या तो अधिक से अधिक 500 होनी चाहिए। यदि 500 तक है तब तो ये सही है, यदि उससे अधिक है तो ये दूषित माना जाता है। तो 2018 में जो है कि इसका परीक्षण किया गया दोस्तों, तो इसमें 100 एम एल जल में 100 एम एल जल में दोस्तों छः हज़ार छः हज़ार जो है कि फैकल क्वालिफार्म जीवाणु पाया गया था। तो इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा दूषित हो चुकी है। इसके लिए कि इसके शुद्धिकरण के लिए भारत सरकार ने बहुत सारे कदम उठाए हैं। जैसे बात करेंगे हम लोग तो गंगा एक्शन प्लान लॉन्च किया था 1986 में। इसके बाद नमामि गंगे जो है कि लॉन्च किया था दो हज़ार चौदह में। इसके बाद जो है कि गंगा गंगा के शहर जो गंगा किनारे जो शहर बसे हुए हैं तो उसको जो है कि गंगा स्मार्ट शहर बनाने का भी प्रयास किया है। गंगा स्मार्ट शहर की बात करें तो उसमें क्या होता है कि जल भराव न हो, नली की अच्छी व्यवस्था हो, जल जो है कि शुद्धिकरण की व्यवस्था हो और शहरों को जो है कि सप्लाई द्वारा द्वारा पानी पहुंचाया जाए। इसके अलावा यदि बात करेंगे कि यूपी में जैसे कौन कौन से ऐसे गंगा गंगा किनारे शहर हैं जो गंगा स्मार्ट सिटी बनाने में प्रस्तावित है, तो वो है आपका मथुरा। मथुरा जो है कि दोस्तों यमुना नदी किनारे बसा है, लेकिन यमुना नदी का जल गंगा में ही आता है, तो इसलिए उसको भी स्मार्ट बनाने की ज़रूरत है। इसके अलावा वाराणसी है, कानपुर है, प्रयागराज है, लखनऊ। लखनऊ जो है कि गोमती नदी के किनारे बसा है, लेकिन गोमती नदी अंततः जाके गाजीपुर के औड़िहार औड़िहार नामक स्थान पे गंगा में मिल जाती है। तो जितनी सारी नदियां हैं तो ये सब दूषित अगर होगी तो जाहिर सी बात है गंगा भी दूषित होगी। तो इसलिए भारत सरकार ने ये दो तीन प्लान चलाए हैं, लेकिन अभी तक कोई इसका ज़्यादा विशेष फ़ायदा नहीं दिखता हुआ मिल रहा है दोस्तों। ठीक, यहाँ तक आपको सामान्य परिचय की बात हो गई। अब हम लोग देख लेते हैं कि उत्तराखंड में पंचप्रयाग कैसे बनता है। पंचप्रयाग के बाद ही गंगा का उद्भव होता है दोस्तों। तो आइए हम लोग देख लेते हैं अब उत्तराखंड के पंचप्रयाग की, ठीक ना। ठीक है, तो आइए हम लोग देखते हैं अब उत्तराखंड के पंचप्रयाग। पंचप्रयाग की बात करें तो उत्तराखंड में पांच जो है कि पंचप्रयाग है। इसमें है जैसे आपका देवप्रयाग है, रुद्रप्रयाग है, कर्णप्रयाग है, नंद प्रयाग है और विष्णु प्रयाग है। तो आइए हम लोग देख लेते हैं कि किस किस नदियों के मिलने से कौन सा प्रयाग बनता है। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भागीरथी की। ठीक, भागीरथी कहाँ से निकलती है? तो ये निकलती है आपकी उत्तर काशी जिला के गंगोत्री हिमनद से। ठीक, तो ये आपकी है एक नदी, यहाँ एक हिम, यह है आपका गंगोत्री हिमनद, गंगोत्री हिमनद, गंगोत्री हिमनद। गंगोत्री हिमनद से कौन सी नदी निकलती है? भागीरथी निकलती है, इस प्रकार। ठीक, तो कौन सी नदी है ये? भागीरथी है। ये आपकी है भागीरथी नदी। ठीक, कहाँ से निकलती है? तो गंगोत्री हिमनद से। गंगोत्री हिमनद कहाँ है? आपका उत्तरकाशी जिला में है। तो कहाँ है आपका? उत्तरकाशी में, उत्तरकाशी जिला में। ठीक, इसके बाद क्या होता है कि इधर से एक नदी आती है आपकी जिसका नाम है अलकनंदा। ये आपकी है अलकनंदा। अलकनंदा नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये निकलती है सतोपंथ ग्लेशियर से। उत्तराखंड में ये भी स्थान है आपका, ये सतोपंथ ग्लेशियर से, सतोपंथ ग्लेशियर से। ठीक, सतोपंथ ग्लेशियर से निकलने के बाद इसमें कुछ मुख्य नदियाँ मिलती हैं। ये दो, दोनों नदियाँ जहाँ मिलती है दोस्तों, इसका नाम है आपका अलकनंदा, ये आपकी अलकनंदा नदी है, ये आपकी है अलकनंदा, अलकनंदा। ठीक, ये दोनों नदी कहाँ मिलती है? तो उस स्थान का नाम है देवप्रयाग। तो देवप्रयाग में कौन कौन सी नदी मिलती है? तो अलकनंदा और भागीरथी। ठीक, इसके बाद क्या होता है कि यहाँ एक नदी है आपकी धौली गंगा। धौली गंगा निकल नदी निकलती है, आके मिलती है आपकी कहाँ? अलकनंदा में। जहाँ मिलती है उस स्थान का नाम है विष्णु प्रयाग। ये आपका है विष्णु विष्णु प्रयाग। ठीक, विष्णु प्रयाग। ये नदी आपकी कौन सी है? तो ये आपकी धौली गंगा है, धौली गंगा, धौली गंगा और अलकनंदा के मिलने से विष्णु प्रयाग बनता है। इसके बाद एक प्रयाग और है आपका है नंदाकिनी। नंदाकिनी नदी जहाँ मिलती है वहाँ बनता है आपका नंद प्रयाग। ये आपकी नदी है, एक एक नदी है, ये आपकी है नंदाकिनी। नंदाकिनी, नंदाकिनी नदी कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है आपका विष्णु प्रयाग में। कहाँ पे दोस्तों? ये है आपका विष्णु प्रयाग, विष्णु प्रयाग। ठीक, विष्णु प्रयाग के बाद एक प्रयाग और है आपका कर्ण प्रयाग। कर्ण प्रयाग में कौन नदी आके मिलती है? तो आपकी पिंडार नदी। ये आपका है आपका स्थान। ये नदी कौन सी है? तो नदी आपकी पिंडार नदी, पिंडार नदी है। ठीक, ये जो जहाँ मिलती है उस स्थान का नाम है आपका, तनी से मिस्टेक हो गया दोस्तों, जहाँ नंदाकिनी मिलती है वो स्थान है आपका नंद प्रयाग। ये आपका है विष्णु प्रयाग नहीं, विष्णु प्रयाग तो ऊपर है। विष्णु प्रयाग आपका धौली गंगा और अलकनंदा के मिलने की वजह से बनती है। ये आपका जो है कि जहाँ नंदाकिनी मिलती है, नंदाकिनी अलकनंदा से मिलती है, तो वो स्थान कहलाता है आपका नंद प्रयाग। ये आपका है नंद प्रयाग। ठीक, गलती के लिए माफ़ी दोस्तों। तो ये आप नंद नंदाकिनी जिस स्थान पे मिलती है उस स्थान का नाम है नंद प्रयाग। ठीक, पिंडार नदी, पिंडार नदी जहाँ पे मिलती है तो उस स्थान का नाम है आपका कर्ण प्रयाग। ये आपका है कर्ण प्रयाग।
ठीक, कर्णप्रयाग क्लियर। इसके बाद आप देखेंगे तो एक नदी आपके आ, आती है मंदाकिनी। मंदाकिनी नदी यहाँ यहाँ आके मिलती है, जिस स्थान पे मिलती है उस स्थान का नाम है रुद्रप्रयाग। ये कौन सी नदी है? तो ये आपकी मंदाकिनी है। ये नदी है आपकी मंदाकिनी, मंदाकिनी नदी है। कहाँ मिलती है? तो ये मिलती है आपका रुद्रप्रयाग में, रुद्रप्रयाग में। ठीक ना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। बस इतना याद रखिएगा कि भागीरथी और अल-, अल-, अलकनंदा जिस स्थान पे मिलती है वो स्थान कहलाता है देवप्रयाग। फिर ठीक, अब भागीरथी कहाँ से निकलती है? तो ये गंगोत्री हिमनद से निकलती है। किस जिले में है? उत्तरकाशी में है। ये पूरी जितनी भी घटना होती है सब उत्तराखंड की घटना है। ठीक, इसके बाद आपका अलकनंदा है। अलकनंदा कहाँ से निकलती है? तो सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है। ठीक, तो अलकनंदा और भागीरथी जहाँ मिलती है वो देवप्रयाग कहलाता है। इसके बाद आपका धौली गंगा जो है कि आपका अलकनंदा में आके मिलती है, तो उस स्थान का नाम है विष्णु प्रयाग। ठीक, इसके बाद आपकी नंदाकिनी नदी आके मिलती है, कहाँ मिलती है? नंद प्रयाग में, तो कहलाता है आपका नंद प्रयाग। इसके बाद आपकी पिंडार नदी आके मिलती है अलकनंदा में, तो उस स्थान का नाम है आपका कर्णप्रयाग। ठीक ना, एक, एक और है रुद्रप्रयाग। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। अब हम लोग बात कर लेते हैं गंगा नदी की। ठीक, गंगा नदी को हम लोग देख लेते हैं कि इसका कैसे कैसे उद्गम हुआ है, कौन कौन सी इसकी सहायक नदियां हैं। यहाँ तक देवप्रयाग में आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। पंचप्रयाग में अब इसी स्थान के बाद जैसे ही नदी आगे बढ़ती है उत्तराखंड में, तो इसका नाम पड़ जाता है गंगा। ये अब गंगा नदी अब बहने लगती है। ठीक है, तब हम लोग अब गंगा के विस्तार में देखेंगे कि किस किस कौन कौन सी नदी इसमें आके मिलती है, कौन कौन से शहर इसमें बसे हुए इस नदी के किनारे। ठीक ना, तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग बात कर लेते हैं अब गंगा नदी की। ठीक, पंचप्रयाग क्लियर दोस्तों। अब हम लोग बात करेंगे गंगा नदी की। देखिए अब यहाँ से ये भागीरथी है, ये आपकी अलकनंदा है। ठीक, ये अलकनंदा है, ये आपकी भागीरथी है।
ठीक, इसके आगे जो है कि गंगा का विस्तार होता है दोस्तों। गंगा नदी इस प्रकार बहते हुए यह उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड होते हुए पश्चिम बंगाल में चली जाती है। ठीक, पश्चिम बंगाल में जाने के बाद ये दो दो धाराओं में बढ़ जाती है। एक धारा चली जाती है आपका पश्चिम बंगाल में, एक धारा चली जाती है आपका बांग्लादेश में। ठीक, अब देखिए, अब यहाँ से यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आपको। कौन सा स्थान है ये आपका? देवप्रयाग है। देवप्रयाग में कौन सी नदी मिलती है? अलकनंदा और भागीरथी। फिर इसके बाद क्या होता है कि यहाँ आपकी यहाँ नदी मिलती है कौन सी? रामगंगा नदी। राम, ये आपकी है रामगंगा, रामगंगा नदी। ये कहाँ मिलती है रामगंगा नदी? तो ये मिलती है आपका कन्नौज में। कन्नौज, कन्नौज में आके मिलती है दोस्तों गंगा नदी में, कन्नौज। ठीक, इसको यहाँ नहीं बल्कि ठीक, तो कहाँ मिलती है ये? कन्नौज में मिलती है। ठीक है, रामगंगा नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये उत्तराखंड के नैनीताल से निकलती है। इसके किनारे कुछ शहर बसे हुए हैं, जैसे आपका मुरादाबाद हो गया, बरेली हो गया, बदायूं हो गया। तो कौन सा शहर है इसके किनारे? तो आपका मुरादाबाद है यहाँ पे, मुरादाबाद। ठीक, इसके बाद देखेंगे तो बरेली है, बरेली है। ठीक, अब इसके बाद रामगंगा नदी के बाद आगे जब बढ़ेंगे तो आपको मिलेगी एक गोमती नदी। गोमती नदी जो है कि कहाँ से निकलती है? तो पीलीभीत से निकलती है। पीलीभीत से कि जो कि फुलहर झील से निकलती है। तो ये उत्तर उत्तर प्रदेश में ये बहती है, इसका नाम है गोमती। ये आपकी गोमती नदी है। ठीक, गोमती नदी कहाँ से निकलती है? तो ये फुलहर झील से निकलती है, फुलहर झील से। कहाँ से? तो उत्तर प्रदेश के फुलहर झील से निकलती है। उस जिले का नाम है आपका पीलीभीत जिला। ठीक, अब इसके किनारे कौन कौन से शहर बसे हैं? तो गोमती नदी के किनारे अगर देखेंगे तो गोमती नदी के किनारे आपका लखनऊ, जौनपुर, सुल्तानपुर कुछ शहर बसे हुए हैं। कौन कौन सा? तो लखनऊ है, लखनऊ हो गया, इसके बाद जौनपुर है, ठीक, तो गोमती नदी कहाँ मिलती है दोस्तों? गोमती नदी आपका गाजीपुर के औड़िहार नामक स्थान पे मिलती है। तो इसको लिखेंगे हम लोग गाजीपुर। ठीक, कौन सा स्थान है? गाजीपुर में औड़िहार नामक स्थान पे जाके ये गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक, इसके बाद आप देखेंगे तो आगे नदी है आपकी गोमती नदी के बाद आपको मिलेगी घाघरा नदी। घाघरा नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये नेपाल से निकलती है। नेपाल से कहाँ से निकलती है? मक्स, मक्सतुंग नामक स्थान से निकलती है। इसके बाद आप देखेंगे ये है आपकी कौन सी नदी? ये है आपकी घाघरा, ये आपकी घाघरा है। ठीक, घाघरा नदी कहाँ से निकलती है? तो नेपाल से निकलती है। नेपाल में इसे कहा जाता है करनाली नदी। नेपाल में इसे कहा जाता है करनाली नदी। नेपाल में इसे कहा जाता है करनाली नदी। ठीक, भारत में यदि यदि बात करें उत्तर प्रदेश में, तो उत्तर प्रदेश में जब फैजाबाद में पहुंचती है तो इसका नाम पड़ जाता है सरयू नदी। सरयू नदी किनारे कौन सा शहर बसा है दोस्तों? तो सरयू नदी किनारे अयोध्या शहर बसा है। कौन सा? अयोध्या, जहाँ भगवान श्री राम का जन्म हुआ था, अयोध्या शहर। ठीक, तो घाघरा नदी इसको कहा जाता है नेपाल में करनाली नदी। जब ये फैजाबाद में पहुंचती है तो इसका नाम पड़ जाता है अयोध्या, इसका नाम पड़ जाता है सरयू नदी। सरयू नदी के किनारे आपका अयोध्या शहर स्थित है। ये कहाँ से निकलती है? तो नेपाल के मक्सतुंग नामक स्थान से निकलती है। ठीक, इसके बाद क्या होता है, आगे एक और नदी आके मिलती है, वो नदी आपकी गंडक नदी। ये आपकी गंडक नदी है। ये कौन सी नदी है? गंडक नदी है। गंडक नदी। गंडक नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये धौलागिरी से निकलती है। धौलागिरी पहाड़ी से निकलती है। ठीक, गंडक नदी। इसके बाद अब घाघरा नदी कहाँ मिलती है दोस्तों? तो छपरा में मिलती है। बिहार के छपरा नामक स्थान पे ये मिलती है। किसमें? गंगा नदी में। ठीक है, गंडक नदी कहाँ मिलती है? तो गंडक नदी जो है कि आपका गंडक नदी आपका जो है कि कहाँ मिलती है दोस्तों? गंडक नदी आपका सोनपुर में मिलती है। कहाँ पे? सोनपुर में। कौन सा स्थान है तो ये? सोनपुर, ठीक, सोनपुर। इसके बाद एक नदी और है, वो आपकी कोसी नदी है। कोसी नदी कहाँ से निकलती है दोस्तों? तो ये नेपाल के गोसाई धाम से निकलती है। कहाँ से? सॉरी, गोसाई धाम से निकलती है। गोसाई धाम जो है आपका तिब्बत में है। तो कौन सी नदी अगली है आपकी? कोसी नदी है। ये आपकी कौन सी नदी है? कोसी। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। तो कोसी नदी कहाँ से निकलती है? तो तिब्बत के गोसाई धाम से, गोसाई धाम से, गोसाई धाम से निकलती है। तिब्बत के गोसाई धाम से निकलती है। इसे जो है कि बिहार का शोक कहा जाता है। इसे बिहार का, बिहार का शोक कहा जाता है। बिहार का इसे शोक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है दोस्तों? कि ये मार्ग परिवर्तित करने के लिए बहुत ही फेमस है। ये रातों रात अपना मार्ग परिवर्तित कर देती है, जिस स्थान में जाती है तो उधर बाढ़ ला देती है, इसलिए इसको कहा जाता है बिहार का शोक कहा जाता है, ठीक ना। तो ये कहाँ मिलती है दोस्तों? तो ये मिलती है आपका भागलपुर में। किस स्थान पे? तो बिहार के भागलपुर में, ठीक ना। तो देखिए अब ये जो है कि आपकी गंगा नदी के बाएं तरफ से मिलने वाली कौन कौन सी नदियां हैं? तो आपकी सबसे पहली आपकी रामगंगा नदी है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि पूछा जा सकता है कि गंगा नदी में बाएं तट से मिलने वाली सबसे पहली नदी कौन सी है? तो आपकी रामगंगा नदी है। इसके बाद आपका गोमती नदी है, फिर घाघरा है, फिर गंडक है, कोसी है। ये मुख्य नदियां हैं जो मिलती है, ठीक ना। अब इसके बाद क्या होता है कि ये चली जाती है आपका पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में ये दो भागाओं, दो धाराओं में बढ़ जाती है, ठीक। तो एक धारा का जो है कि हुगली के नाम से जानी जाती है। हुगली जो है कि चली जाती है आपका, हुगली चली जाती है आपका कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। एक, एक चली जाती है आपका, आपका बांग्लादेश में। तो बांग्लादेश में इसको कहा जाता है पद्मा, ठीक ना। बांग्लादेश में, बांग्लादेश में इसे कहा जाता है पद्मा। बांग्ला इसे कहा जाता है कौन सा? पद्मा नदी। ठीक, पद्मा नदी। ठीक, अब इसके बाद क्या होता है कि इधर से आपकी आती है एक नदी, कौन सी? वो है आपकी ब्रह्मपुत्रा नदी। ब्रह्मपुत्रा जो है कि आपकी तिब्बत के पठार से निकलते हुए दोस्तों, हम ज़्यादा नहीं बना रहे हैं, बस एक, एक जो है कि आपको डायग्राम के माध्यम से दिखा देते हैं कि कैसे मतलब मिलती है इसमें। ठीक, तो ये आती है आपकी घाघरा नदी, सॉरी महा ब्रह्म, ब्रह्मपुत्रा नदी। तो ब्रह्मपुत्रा नदी जब आती है दोस्तों, तो ब्रह्मपुत्रा नदी में एक नदी इधर से आती है, कहाँ से आती है? मणिपुर से। मणिपुर से आती है, जिसका नाम है मेघना। तो मेघना नदी इसमें मिलती है। ठीक, तो मेघना नदी जब मिलती है तो दोस्तों, तो ये मेघना नाम से ये आपका मेघना नदी और ये दोनों मिलके यहाँ पे पद्मा मिल जाती है। पद्मा मिलने के बाद एक मिनट पुनः देखिए इसको, क्या होता है कि ब्रह्मपुत्रा नदी और ये पद्मा नदी आपस में मिल जाती है। ठीक, मिलने के बाद ये आगे जब बढ़ती हैं दोस्तों, तो मिल जैसे पद्मा और ब्रह्मपुत्रा, ये आपकी कौन सी नदी है? ब्रह्मपुत्रा नदी है, ब्रह्मपुत्रा नदी। तो पद्मा ब्रह्मपुत्रा नदी जब मिल जाती है दोस्तों, कहाँ मिलती है? चांदपुर में मिलती है। ये कौन सा स्थान है? तो ये आपका चांदपुर स्थान है। ठीक, चांदपुर स्थान से मिलने के बाद जब आगे बढ़ती है तो यहाँ से एक मणिपुर से नदी आती है मेघना। ये आपकी मेघना नदी है। कौन सी नदी है? मेघना, मेघना नदी। मेघना नदी जब इस नदी में मिल जाती है दोस्तों, तो इसका नाम पड़ जाता है मेघना। यही नदी जो है कि आपका बंगाल की खाड़ी में गिरती है। मेघना, मेघना नाम से ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, बंगाल की खाड़ी में ये गिर जाती है। ठीक ना, तो बंगाल की खाड़ी में गिर गई दोस्तों। अब इसके बाद क्या होता है कि जब हुगली नदी है तो हुगली नदी में एक नदी आके मिलती है दामोदर नदी। ये आपकी है दामोदर नदी, ये आपकी है दामोदर नदी।
दामोदर नदी, ठीक ना। अब इसको जो है कि कहाँ से निकलती है, तो छोटा नागपुर पठार से निकलती है। इसे जो है कि पश्चिम बंगाल का शोक नदी कहा जाता है। दामोदर नदी को पश्चिम बंगाल का शोक नदी कहा जाता है। इसको जो है कि जैविक नदी भी कहा जाता है। जैविक नदी इसलिए कहा जाता है कि इसके घाटियों में कोयला बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, ठीक ना। तो कोयला एक जैविक ईंधन है दोस्तों, तो इसलिए इसको जैविक नदी भी कहा जाता है, ठीक ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है आपको। अब इसके बाद क्या होता है कि इसके दाहिने तरफ से आप देखेंगे तो एक नदी आके मिलती है जिसका नाम है यमुना। ये आपकी यमुना नदी है दोस्तों। तो यमुना आके मिलती है आपकी प्रयागराज इलाहाबाद में, प्रयागराज इलाहाबाद में, ठीक। यहाँ पे कौन सी नदी है, तो यमुना नदी है, यमुना नदी, ठीक। यमुना नदी कहाँ से निकलती है? यमुना नदी निकलती है आपका यमुनोत्री से। यमुनोत्री कहाँ है, तो आपका उत्तराखंड में है, ठीक ना। कहाँ मिलती है दोस्तों, तो प्रयागराज में। यमुना नदी कहाँ मिलती है, प्रयागराज में, प्रयाग प्रयागराज में, ठीक ना। अब इसकी कुछ सहायक नदियाँ जैसे मुख्य है चंबल। चंबल जैसे चंबल कहाँ कहाँ से निकलती है दोस्तों, तो ये एमपी के जानपांव पहाड़ी से निकलती है, चंबल नदी है, ठीक। ये आपकी चंबल नदी है, चंबल नदी। चंबल नदी कहाँ से निकलती है, तो एमपी के जानपांव पहाड़ी से निकलती है, ठीक। इसके भी कुछ सहायक नदियाँ हैं, जैसे इधर से देखेंगे तो एक नदी आके मिलती है छिपरा, छिपरा नदी है, ये छिपरा नदी है। छिपरा नदी के बाद आप देखेंगे तो एक आपको मिलती है सिंध नदी है, सिंध नदी है, ये सिंध है। इसके बाद आप देखेंगे तो काली सिंध है, ये आपकी काली सिंध है, काली सिंध नदी है। इसके बाद देखेंगे तो पार्वती नदी है, ये आपकी पार्वती नदी है, पार्वती नदी है, ठीक ना। इसके बाद देखेंगे तो यमुना की सहायक नदी बेतवा है, ये आपकी बेतवा नदी है, ये आपकी बेतवा नदी है, बेतवा नदी, ठीक। तो चंबल नदी यमुना नदी में कहाँ मिलती है, तो वो मिलती है आपका इटावा जिला में, उत्तर प्रदेश के इटावा में। ये आपका है इटावा, इटावा, ठीक ना। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब इसके बाद आगे जब नदी बढ़ती है तो आपको मिलेगी एक सोन नदी। सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक से। अमरकंटक कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ठीक। तो आगे जब बढ़ती है तो यहाँ आपका है एक नदी है, यहाँ से आके मिलती है, ये नदी है आपकी सोन नदी। ये सोन नदी है। सोन नदी कहाँ से निकलती है? तो अमरकंटक पठार से निकलती है, अमरकंटक से। कहाँ से? अमरकंटक से निकलती है। अभी कहाँ मिलती है दोस्तों? तो जाके ये पटना में मिल जाती है। इस सोन नदी कहाँ मिलती है? तो पटना में। यह स्थान है आपका पटना, पटना में जाके ये मिल जाती है, ठीक ना। तो ये रहे आपके गंगा नदी तंत्र। गंगा नदी तंत्र में एक मुख्य मुख्य नदियाँ हैं, इसको आप लोग याद रखिएगा दोस्तों। देखिए हम एक बार पुनः आपको रिवीजन करा देते हैं कि भागीरथी और अलकनंदा जिस स्थान पर मिलती है उस स्थान का नाम है देवप्रयाग, ठीक ना। देवप्रयाग नाम पड़ने के बाद ये आपका मैदानी क्षेत्रों में प्रवेश करती है दोस्तों। प्रवेश करने के बाद इसमें सबसे पहले रामगंगा नदी आके मिलती है। रामगंगा नदी जो है कि इसके किनारे आपका मुरादाबाद बरेली शहर बसा हुआ है। ये रामगंगा नदी कन्नौज में आके मिलती है, ठीक ना। फिर जो है कि ये आगे जब बढ़ती है तो इसके आगे आपको गोमती नदी आके मिलती है। गोमती नदी जो है कि उत्तर प्रदेश के फुलहर झील से निकलती है दोस्तों। फुलहर झील कहाँ है? तो आपका पीलीभीत जिला में है। तो ये गोमती नदी के किनारे लखनऊ जौनपुर शहर बसा हुआ है, ठीक। तो ये कहाँ मिलती है? तो गाजीपुर में औड़िहार नामक स्थान पे मिलती है। जैसे ही आगे जब बढ़ती है दोस्तों तो उसके आगे आपको घाघरा नदी मिलती है। घाघरा नेपाल के, नेपाल से निकलती है और घाघरा को नेपाल में करनाली नदी कहा जाता है, ठीक ना। जब ये फैजाबाद में पहुंचती है तो इसका नाम अयोध्या पड़ता है। अयोध्या में, अयोध्या में सॉरी, जब घाघरा नदी जब फैजाबाद में जाती है दोस्तों तो उसका नाम सरयू पड़ जाता है। सरयू में, सरयू नदी को जो है कि किनारे आपका अयोध्या शहर बसा हुआ है, ये छप, छपरा में जाके मिलती है। इसके बाद गंडक नदी है। गंडक नदी जो है कि धौलागिरी पहाड़ी से निकलती है, ये गंगा में सोनपुर नामक स्थान पे मिलती है, ठीक ना। इसके बाद कोसी नदी है। कोसी नदी जो है कि भागलपुर में जाके गंगा में नदी, गंगा में मिल जाती है। तिब्बत में, तिब्बत से ये गोसाई धाम से निकलती है, इसे बिहार में शोक कहा जाता है, बिहार का शोक कहा जाता है।
ठीक, अब इसके बाद क्या होता है कि गंगा नदी दो धाराओं में बढ़ जाती है। एक धारा जो है कि चले जाती है बांग्लादेश में, बांग्लादेश में इसका इसका नाम पड़ जाता है पद्मा। ठीक, इसके बाद ये चली जाती है आपका पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में इसे कहा जाता है हुगली नदी। ये आपका हुगली नदी है। हुगली नदी में जो है कि छोटा छोटा नागपुर पठार से निकलने वाली दामोदर नदी मिल जाती है दोस्तों। दामोदर नदी को जो है कि पश्चिम बंगाल का शोक नदी कहते हैं। इसे जैविक नदी भी कहा जाता है। जैविक नदी इसे इसलिए कहा जाता है कि इसकी घाटियों में बहुत सारे कोयला के क्षेत्र पाए जाते हैं। ठीक, इसके बाद क्या होता है, जब बांग्लादेश में बांग्लादेश में बांग्लादेश में पद्मा नदी में आके ब्रह्मपुत्रा नदी मिल जाती है। ठीक, चांदपुर नामक स्थान पे। इसके बाद जो है कि मणिपुर से मेघना नदी आके मिलती है इसमें, तो मेघना नाम से ये बंगाल की खाड़ी में ये गिर जाती है। ठीक, तो ये रहे आपके कुछ मुख्य मुख्य बातें। इसके बाद आप देखेंगे तो दाहिनी तरफ से आपकी यमुना नदी मिलती है। यमुना नदी जो है कि गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है। ये कहाँ मिलती है? तो प्रयागराज में मिलती है। तो यमुना के कुछ मुख्य नदियाँ नदियाँ जैसे आपकी चंबल नदी है, सिंध है, काली है, सिंध प्रवती नदी, ये सब जब जो है कि चंबल की सहायक नदी है। बेतवा नदी जो है कि यमुना की सहायक नदी। इसके बाद अमरकंटक से एक सोन नदी निकलती है। सोन नदी जो है कि पटना में जाके गंगा नदी में मिल जाती है। ठीक ना। तो आइए हम लोग अब बात कर लेते हैं मुख्य मुख्य नदियों की। सारी नदियों की हम लोग बात नहीं करेंगे, मुख्य मुख्य नदियों की बात कर लेते हैं। जैसे यमुना नदी की बात कर लेते हैं कि यमुना नदी में क्या खास बात है। ठीक, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। ठीक है, नोट करिएगा यमुना नदी, यमुना नदी। अब देखिए इसका उद्गम कहाँ से है। इसका उद्गम, इसका उद्गम जो है कि यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है दोस्तों। यमुनोत्री ग्लेशियर से, यमुनोत्री ग्लेशियर से इसका मुहाना कहाँ बनता है? तो मुहाना इसको जो है, इसका मुहाना, इसका मुहाना बनता है प्रयागराज में। प्रयागराज प्रयागराज गंगा नदी में, ठीक। इसकी सहायक नदियों की बात करें, इसकी सहायक नदियाँ, इसकी सहायक नदियाँ आपका टोंस है, इसके बाद हिंडन है, वरुणा है, छिपरा है, छिपरा है, फिर बेतवा है, केन है। इसकी मुख्य सहायक नदियां हैं। इसके शहर की बात करें कि इसके किनारे कौन कौन सा शहर बसा हुआ है दोस्तों, तो मुख्य शहर जो है, मुख्य शहर की बात करें तो आपका दिल्ली है, इसके बाद फरीदाबाद है, फरीदाबाद है, मथुरा है, फिर आगरा है, ठीक, मथुरा है, आगरा है, इसके बाद इटावा है, इटावा है, प्रयागराज जैसे कुछ मुख्य शहर है, ठीक ना। अब इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं चंबल नदी की, ठीक ना। चंबल नदी जो है कहाँ से निकलती है, तो जानपांव पहाड़ी से निकलती है। मुहाना कहाँ बनाती है अपना, तो इटावा के पास बनाती है। चंबल नदी जो है, अब चंबल नदी की बात करें, अपने कॉपी में लिखिएगा दोस्तों कि इसका उद्गम कहाँ से होता है, तो जानपांव पहाड़ी से उद्गम इसका जान पाव पहाड़ी मध्य प्रदेश से, ठीक है ना। मुहाना, मुहाना बनाती है आपका इटावा के पास यमुना में, ठीक ना। इटावा के पास कहाँ बनाती है, यमुना में बनाती है। यह किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, तो यह जो है कि बीहड़, बीहड़ के लिए प्रसिद्ध है ये नदी जो है कि यह बीहड़ या उत्खात, इसी को कहा जाता है उत्खात।
उत्खात भूमि का निर्माण करती है, निर्माण करती है, उत्खात भूमि का निर्माण करती है। इसमें जो है कि चंबल नदी में घड़ियाल, घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है। इस नदी में घड़ियाल का, घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है, संरक्षण किया जाता है, घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है, ठीक ना। इस पे कुछ मुख्य परियोजनाएं हैं, जैसे मुख्य परियोजना उसको अगले पेज पे हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, ठीक ना। इसकी कुछ परियोजना उसको देख लेते हैं अगले पेज पर। तो ठीक ना, चंबल नदी को आप इतना याद रखिएगा कि जानपाव पहाड़ी से निकलती है, कहाँ से, मध्य प्रदेश से। ये मुहाना कहाँ बनाती है, तो इटावा के पास यमुना नदी में। ये बीहड़ या उत्खात भूमि के भूमि का निर्माण करती है, ठीक ना। ये जो है कि इतना ज़्यादा अपरदन करती है दोस्तों कि इसके बहुत सारे आपके उबड़ खाबड़ मिल जाते हैं, जिसमें इसमें डाकू वगैरह सब छिपे रहते हैं, ठीक ना। तो इस, इसी को कहा जाता है उत्खात भूमि। इस नदी में घड़ियाल का संरक्षण किया जाता है। इसकी कुछ परियोजनाएं जैसे बहुत ही इंपॉर्टेंट, उसको देखना जरूरी है दोस्तों, ठीक। तो चंबल की कुछ परियोजनाएं हैं। चंबल नदी की परियोजनाएं कौन कौन सी परियोजनाएं हैं, जैसे आपका गांधी सागर बांध है, गांधी सागर, गांधी सागर बांध है। इसके बाद राणा प्रताप सागर बांध है, राणा प्रताप, राणा प्रताप सागर बांध है। इसके बाद जवाहर सागर बांध है, सागर बांध है। इसके बाद कोटा बैराज है, कोटा बैराज है, ठीक ना। तो चंबल की एक सहायक नदी है दोस्तों, उसको भी देख लेते हैं हम लोग, क्षिप्रा नदी। क्षिप्रा नदी की क्या खास विशेषता है दोस्तों? ये आपकी क्षिप्रा नदी है। ये किसकी सहायक नदी है? तो ये आपकी चंबल की सहायक नदी है। इसको कोष्टक में लिखिएगा, चंबल की सहायक, चंबल की सहायक नदी है। अब क्षिप्रा नदी के किनारे दोस्तों उज्जैन शहर स्थित है। कौन सा? उज्जैन, उज्जैन शहर स्थित है। उज्जैन किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो यहाँ पे कुंभ मेला लगता है, ठीक ना। देखिए भारत में कुंभ मेला जो लगता है आपका चार स्थान पे लगता है, उसको हम आप नोट करा देते हैं। जैसे में महाकुंभ जो है कि भारत में महाकुंभ भारत में चार स्थान पे, भारत के चार स्थान पे। चार स्थान कौन कौन सा है दोस्तों? तो चार स्थान आपका है, चार स्थान आपका है, उसको नोट कैसे करें यहाँ पे, चार स्थान इसे नोट करिएगा दोस्तों। चार स्थान कौन कौन सा है? तो वो आपका है हरिद्वार, हरिद्वार में लगता है। हरिद्वार में किस नदी पे? तो गंगा नदी पे, गंगा पे। इसके बाद आपका लगता है प्रयागराज में, प्रयागराज में किस नदी पे? तो संगम पे, गंगा यमुना सरस्वती के संगम पे लगता है, ठीक ना। इसके बाद आप देखेंगे तो नासिक, नासिक में लगता है आपका गोदावरी नदी पर, गोदावरी नदी पर। चौथा आपका लगता है उज्जैन में क्षिप्रा नदी पर, उज्जैन, उज्जैन में क्षिप्रा नदी पर।
ठीक ना। तो क्षिप्रा नदी पर आपका उज्जैन शहर स्थित है, यहाँ पे महाकुंभ लगता है। भारत में चार स्थान पे महाकुंभ लगता है दोस्तों। कहाँ कहाँ? तो हरिद्वार में गंगा नदी पे, प्रयागराज में संगम पे, नासिक में गोदावरी नदी पे, उज्जैन में क्षिप्रा नदी पे, ठीक ना। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं एक आध नदी और है दोस्तों। पूरी नदियों को हम तो आपको बहुत अच्छे से बता दिए हैं फिगर पे, अगर फिगर से आप देख लेंगे तो आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन कुछ परियोजना हमको बता देते हैं, जैसे सोन नदी पर कुछ परियोजना है। सोन नदी की परियोजना की बात करें, सोन नदी की परियोजना, सोन नदी की परियोजना, सोन नदी परियोजना की बात करें तो यहाँ पे आपका है बाणा सागर। बाणा सागर कहाँ पे आपका? मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में है। इसके बाद देखेंगे तो इंद्रपुरी बैराज, इंद्रपुरी बैराज, इंद्रपुरी बैराज जो कहाँ है? बिहार में, बिहार में, ठीक ना। इसके बाद देखेंगे तो और कुछ ज़्यादा विशेष नहीं है, पूरी नदियाँ को हम आपको बहुत अच्छे से दिखा दिए हैं कि कौन सा कहाँ से निकलती है, इस पर कौन कौन से मुख्य शहर है। तो परियोजना भी बता दिया आपकी सोन नदी पे, जैसे बाण सागर है, इंदिरा, इंदिरापुरी बैराज है। इसके बाद घाघरा नदी की बात करेंगे तो घाघरा को आप जानते हो कि नहीं, इसको जो है कि इस नदी पे सरयू नदी कहा जाता है आपका फैज़ाबाद में। फैज़ाबाद में जो है कि आपके अयोध्या, अयोध्या क्षेत्र है, वो जो है कि सरयू नदी बसा है। इसके बाद कोसी नदी है, कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं, यहीं से इम्पॉर्टेंट प्रश्न पूछे जाते हैं। और दामोदर नदी की बात करें तो दामोदर नदी जो है कि आप जानते हैं कि छोटा नागपुर पठार से निकलती है, इसमें बहुत सारे कोयला के खदान पाए जाते हैं, इसलिए इसको जैविक नदी कहा जाता है, ठीक ना। तो ये रहे आपके गंगा नदी तंत्र। गंगा नदी तंत्र में सबसे इम्पॉर्टेंट हम जो आपको बताए हैं, जो आपका डायग्राम बनाए हैं, उससे सारे प्रश्न आपका हल हो जाना है कि कौन सा नदी का उद्गम कहाँ से होता है, ये कहाँ से किस नदी में जाके मिलती है, किस स्थान पे मिलती है, इस पे कौन कौन से शहर बसे हुए हैं, इसकी कुछ परियोजनाएं हैं उसको भी हम आपको बता दिए हैं। ये भी बता दिया आपको कि कहाँ कहाँ जो है कि भारत में महाकुंभ लगता है, तो चार स्थान पे महाकुंभ लगता है, ठीक ना। तो आपको जो है कि बस एक घंटा एक क्लास है दोस्तों, तो एक घंटे में आप पूरे गंगा नदी तंत्र को समझ गए। इसके प्रयाग जिसमें, जिसमें आपके जितने भी प्रयाग थे आपके, उसको भी आपको समझा दिए। फिर नदी कहाँ से निकलती है, कब इसका नाम जो है कि गंगा पड़ता है, किस स्थान पे जाके ये गंगा में मिल जाती है, तो बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। सारी परिस्थिति हम आपको दिखा चुके हैं, ठीक ना। तो इसको रिवीजन करिएगा, पढ़ते रहिएगा, मस्त रहिएगा दोस्तों। नमस्ते दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।